हे एवरिवन कैसे हो आप तब अपरना चौधी ब्लॉक में आप लोगों का स्वागत है तो आज मैं बनाने जा रही हूँ गाजर का हलवा तो गाजर को मैंने पहले ही धोकर उसे क्रश कर लिया है तो चलो अब इसका हलवा बनाना सुरू करते हैं तो हलवा बनाने के लिए मैंने मैंने एक कुकर लिया है तो मैं हलवा कुकर में ही बनाओंगी कुकर में जटपट से हलवा बनके रड़ी हो जाता है तो चलो इसमें मैं थोड़ा सा रिफाइन तेल एड़ करूंगी ऐसे तो हलवा घी में बनता है पर मुझे घी उतना पसंद इसलिए मैं घी बस जड़ासा ही रखोंगी तो इसमें मैं बस एक चम्मच के करीब घी रख रही हूँ और इसे थोड़ा मैं गर्म होने दोंगी तो घी हमारा गर्म हो चुका है अब मैं ये घिसी हुई गाजर इसमें एड करूंगे गाजर को थोड़ी थोड़ी देर के बाद इसे चलाते रहना है तो देखे फ्रेंड्स मेरा गाजर भुन रहा है और भुन जाएगा तो उसके बाद मैं इसमें दू धैट करूंगी तो अब मैं इसमें दूद एड करूंगी और मैं इसे दूद में ही पकाऊंगी बहुत सारे लोग पहले इसे गाजर को पानी में बॉइल करते हैं उसके बाद दूद में पकाते हैं पर इससे स्वाद उसका इतना अच्छा नहीं आता है तो अगर आपको घाजर का टेस्टी हलवा खाना है तो आप इसे दूद में ही पकाए और मैं इस हलवे को इदम झट तो मैं इसी में साथ में ही चीनी मिक्स कर लूँगी तो मैंने आठ छोटी चम्मच चीनी इसमें मिलाया है आप चीनी कम ज्यादा भी कर सकते हो अगर आपको डाइविटीज है तो आप इसमें सुगरफ्री एड़ कर लेना उसके बाद मैंने ये दो छोटी इलाइची ली है मैं ऐसे ही इसे क्रस्ट करके डाल दूँगी एक किदर छुटक दिया रहा और इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे इसे मैं दस मिनाट तक कुप करूँगी असे ढखकन लगा के